साथियों, सारवजनी जीवन में मुझे एक लंबे समय से काम करने का सौभागे मिला है मैंने पहले की कितनी ही सरकारे देखी है उनका कामकाज भी देखा है इस लंबे कालखन में जो मुझे सबसे अधीक अखरा जिससे मुझे सबसे ज़्यादा पीड़ा हुई है वो है देश के धन, देश के समय और देश के संसाधनों का दूर्पयोग उसका अपमान सरकारी पैसे है, तो मुझे क्या, मेरा क्या, ये तो सरकारी है ये सोच देश के संतुली और संपूर्ण विकास में सबसे बड़ी रुकावट बन गई है इसी सोच ने सर्यू नहर परियोजना को लटकाया भी बटकाया भी आज से करीब, पचास साल पहले इस पर काम शुरू हुआ था, आप सोचिए पचास साल के बाद, आज इसका काम पूरा हो रहा है जब इस परियोजना पर काम शुरू हुआ था, यह सिर्फ यहां के नागरिक नहीं, देश के नागरिक भी इस बात को समझे हिंदुस्तान का हर नागरिक समझे, हिंदुस्तान का मेरा नवजवान समझे जो अपने उजवल भविश की काम ना करता है, वो मेरा देश का हर नवजवान समझे साथियों, जब इस परियोजना पर काम शुरू हुआ था, तो इसकी लागत सो करोड रुपिये से भी कम थी जब आप बोलेंगे, कितनी लागत थी उस समय जब चुरू होना था तब, कितनी थी, कितनी थी, सो करोड और आज कहां पहुँचा मालू मैं, आज ये लगभग दस हजार करोड रुपिये खर्च करने के बाद पूरी हुई है, दस हजार करोड कितना, कितना पहले होना था सो करोड में, आज हुआ 10,000 करोड में ये पैसा किसका था भाईयों ये पैसा किसका था ये धन किसका था आपका थाग नहीं था इसके मालिक आप ठेग नहीं थे आपके महनत का एक एक रुपिया सही समय पर सही काम के लिए उपयोग होना चाहिए तक नहीं होना चाहिए था जिनोंने ये नहीं किया वे आपके गुनगार है कि नहीं है आपके गुनगार है कि नहीं है ऐसे लोगों का आप सजा देंगे कि नहीं देंगे पक्का देंगे मेरे प्यारे भाईयों बेहनों पहले की सरकारों की लाप परवाय की सो गुना जादा किमात इस देश को चुकानी पड़ी है हमारे इस छेतर के लाखों किसानों को भी अगर सिंचाई का यही पानी अगर बीच साल तीस साल पहले मिला होता आप कल पना कर सकते थे अगर मेरे किसान के पाद पानी होता पिछले पतीस तीस साल में पानी उसके पाद पहुचा होता तो वो सोना प्यादा करता कि नहीं करता देश का खजाना भर देता कि नहीं भर देता अपने बच्चों की सिक्षा दिक्षा अच्छी कर पाता कि नहीं कर पाता भाईयों बेनों दसकों से इस देरी की वज़े से मेरे यहां के किसान भाईयों बेनों का भी अर्बों खर्बों रुप्यों का नुक्षान हुआ है